हिंद प्यारे दोस्तों, दिल्ली के DM Office में, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में, एक्साइज डिपार्टमेंट में, ट्रेड एंड टैक्सेस डिपार्टमेंट में, इलेक्शन डिपार्टमेंट में, एजुकेशन डिपार्टमेंट में, जितने भी दिल्ली सरकार के डिपार्टमेंट में सब में भर्ती आउट हो गई है और वो भी पक्की सरकारी नौकरी। मेरे कमेंट सेक्शन में काफी ज्यादा मैसेज आ रहे थे कि सर इसको बताइए, इसको कवर अप करिए, कैसे कैसे आपको तैयारी करनी है, कैसे अप्लाई करना है, कैसे इसकी सारी टर्म एंड कंडीशंस हैं। तो आज की वीडियो से बात करेंगे दिल्ली सरकार की बहुत जबरदस्त बंपर भर्ती के बारे में, जिसमें कि तेईस सौ चौवन टोटल पोस्ट आउट हुई है। इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे क्योंकि फुल एडवर्टाइजमेंट आउट हो चुका है। अगर बेसिकली दोस्तों आपका सपना है रिवेन्यू डिपार्टमेंट में काम करने का या सर्विसेज डिपार्टमेंट में काम करने का, एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम करने का, ट्रेड एंड टैक्सेस डिपार्टमेंट यानी कि जिसको सेल टैक्स बोलते हैं, excise department, weight and management department, transport department, सब में आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग हो सकती है। तो आज की वीडियो से बात करेंगे आपको अप्लाई कैसे करना, सैलरी पैकेज, एज क्राइटेरिया, जितनी बातें टोटल बताएंगे सारी अपनी वीडियो में करो करेंगे। चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, वीडियो शेयर कर देना। तो बेसिकली दोस्तों डी ट्रिपल एस बी के द्वारा ये वैकेंसी नोटिस आउट हुआ है, जिसका पोस्ट कोड रहने वाला है आठ सौ दो बटे तेरह। आठ सौ दो बटे तेरह की जो पोस्ट आउट हुई है, इसमें सबसे पहली पोस्ट की बात करते हैं, हमारी ग्रेड फोर जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, जो कि सर्विसेज डिपार्टमेंट में प्लेस ऑफ पोस्टिंग रहेगी। सोलह सौ बहत्तर टोटल पोस्ट है। इसी में ही स्टेनोग्राफर की भी पोस्ट है एक सौ तिरालीस। बेसिकली दोस्तों बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर्विसेज डिपार्टमेंट कौन सा होता है, तो मैं आपको समझाता हूं। सर्विसेज डिपार्टमेंट दिल्ली सरकार का डिपार्टमेंट है जो कि ट्रांसफर पोस्टिंग करता है अपने सारे दिल्ली सरकार के डिपार्टमेंट्स में। बेसिकली दोस्तों सर्विसेज डिपार्टमेंट के अंतर्गत दिल्ली के हंड्रेड प्लस डिपार्टमेंट आते हैं। जैसे कि एग्जांपल मैं आपको बता चुका हूं, एजुकेशन डिपार्टमेंट है, trade and taxes sale tax department है, एक्साइज डिपार्टमेंट है, वेट एंड मैनेजमेंट डिपार्टमेंट है, फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट है, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है, रिवेन्यू डिपार्टमेंट है, ऐसे हेल्थ डिपार्टमेंट है, हॉस्पिटल जिसके अंतर्गत आते हैं, ऐसे ऐसे हंड्रेड प्लस डिपार्टमेंट है दिल्ली सरकार के जो कि आपकी प्लेस ऑफ पोस्टिंग जहां पे हो सकती है। और ये ट्रांसफरेबल जॉब होती है, जैसे कि तीन चार साल आप एक डिपार्टमेंट में रहे, उसके बाद आपका ट्रांसफर हो गया, फिर आप दूसरे डिपार्टमेंट में चले गए, उसके बाद आप तीसरे डिपार्टमेंट में चले गए, ऐसे आपकी सर्विस चलती ही जाती है। इसमें ये बहुत जबरदस्त गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और स्टेनोग्राफर की भी पोस्ट है इसमें, यानी कि टोटल जो पोस्ट है एक सौ बहत्तर प्लस वन फोर्टी थ्री। अगली जो पोस्ट है दोस्तों ये D U S I B डूसिब में निकली है, वो भी एल डी सी कम टाइपिस्ट के और जूनियर स्टेनोग्राफर की है। ऐसे ही दोस्तों जूनियर असिस्टेंट और स्टेनोग्राफर की एस सी आर टी में निकली है, D T T D C L में निकली है, डी पी सी सी में निकली है, डैम में निकली है, मेट्स में निकली है, D S I D C में निकली है, D S C S C में निकली है। तो इनकी जो टोटल कंपाइलेशन है वो दो हजार तीन सौ चौवन टोटल पोस्ट आउट हुई है। अब आपके मन में सवाल आएगा कि क्या सर इसका जो एग्जाम होगा वो अलग अलग कंडक्ट होगा या एक ही कंडक्ट होगा? क्या इसको अप्लाई करने के लिए हमें अलग अलग अप्लाई करने का पड़ेगा या एक साथ ही अप्लाई कर सकते हैं? तो मैं आपको समझाता हूं दोस्तों, ये जो पोस्ट कोड है इसका सिंगल पोस्ट कोड आउट हुआ है आठ सौ दो बटे तेरह, अलग अलग पोस्ट कोड नहीं है। तो इससे ये लग रहा है, कंफर्म तो दोस्तों अभी तक नहीं पता क्योंकि अप्लाई करने की डेट इसकी अभी आई नहीं है, वो होगी 9 तारीख को स्टार्ट। लेकिन जहां तक उम्मीद लगाई जा सकती है कि इसका अप्लाई करने का जो क्राइटेरिया रहेगा वो आप एक बार ही अप्लाई करेंगे एक पोस्ट के लिए, यानी कि आठ सौ दो बटा तेरह के लिए, और उसमें आप ये सारे के सारे अप्लाई कर पाएंगे। उसी के साथ साथ जो आपका एग्जाम कंडक्ट होगा, एग्जाम कंडक्ट होने में भी आपका एक ही एग्जाम होगा सारी पोस्टों के लिए, और उसमें आपकी प्रेफरेंस वाइज आपको बताया जाएगा कि भाई आप पहली प्रेफरेंस कौन सी डिपार्टमेंट वाली पोस्ट को दे रहे हो, दू-, दूसरी कौन से के लिए दे रहे हो, तीसरी कौन से के लिए दे रहे हो। जब मेरिट आएगी फाइनल तो उसके हिसाब से आपको डिपार्टमेंट अलॉट हो जाएगा और उसी के हिसाब से आपकी मेरिट बन जाएगी। तो बेसिकली दोस्तों एग्जाम भी एक कंडक्ट होना चाहिए इसका, और इसका अप्लाई भी एक ही तरीके से होना चाहिए जहां तक उम्मीद लगाई जा सकती है। लेकिन इसकी जो क्लैरिफिकेशन रहेगी वो तभी मिल पाएगी जब आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर पाओगे। अब आगे समझते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की टर्म एंड कंडीशंस क्या क्या है। तो अगर आप जूनियर असिस्टेंट यानी कि लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए अप्लाई करते हैं तो 12th पास होने चाहिए, टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए। अगर आप इंग्लिश में करते हैं तो 35 वर्ड पर मिनट, अगर आप हिंदी में करते हैं तो 30 वर्ड पर मिनट की आपकी टाइपिंग की स्पीड होनी चाहिए। एज की बात करते हैं तो कम से कम 18 साल या 27 साल आपकी एज होनी चाहिए। और as per government of Delhi rule आपको सारे रिलैक्सेशन में मिलते हैं, जैसे कि एससी एसटी कैंडिडेट वालों को 5 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा और ओबीसी कैंडिडेट वालों को 3 साल का रिलैक्सेशन मिलेगा। सैलरी की बात करें तो सेवंथ पे कमीशन के अकॉर्डिंग लेवल 2 की सैलरी मिलेगी, जो लगते ही आपकी 25 से 30 हजार सैलरी बनेगी। अगली जो स्टेनोग्राफर के लिए इसमें एलिजिबिलिटी कंडीशंस मांगी गई है उसमें 12th पास प्लस 80 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग की यो शॉर्ट हैंड की स्पीड होनी चाहिए। लेवल 4 के सैलरी मिलेगी 18 से 27 साल, इसमें भी एज मांगी गई है और रिलैक्सेशन भी इसमें भी मिलेगा। बात करते हैं जब आपका एग्जाम कंडक्ट होगा तो इसमें कितने कितने किस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे। तो जीएस के 35 क्वेश्चन होंगे, रीजनिंग के 35 क्वेश्चन होंगे, मैथ्स के 35 क्वेश्चन होंगे, हिंदी के 35 क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश के 35 होंगे और कंप्यूटर के 25 क्वेश्चन होंगे। तो ये जो बाइफर्केशन मैंने बताई है, टोटल जो आपके क्वेश्चंस आएंगे वो 200 क्वेश्चंस आएंगे। 200 क्वेश्चन के साथ साथ 200 नंबर का पेपर होगा। टाइम मिलेगा 2 घंटे का, यानी कि 120 मिनट का टाइम मिलेगा। इसमें बेसिकली जनरल और ओबीसी वालों को 100 रुपए देने होंगे अप्लाई करने को। एससी एसटी वुमेन कैंडिडेट के लिए फीस एग्जेम्प्टेड रहेगी, आप फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर पाएंगे दोस्तों। इसके अप्लाई करने की जो डेट्स रहने वाली है वो 9 जनवरी 2024 को आपके अप्लाई करने की डेट्स स्टार्ट हो जाएंगी, यानी कि आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। और ऑनलाइन अप्लाई करने की लास्ट डेट रहेगी 7 फरवरी 2024। अभी बहुत टाइम है दोस्तों, तैयारी अपनी स्टार्ट कर दीजिए। डी ट्रिपल एस बी की जो पोस्ट आउट हुई है काफी जबरदस्त आउट हुई है। इसके लिए दोस्तों जितनी जानकारी आपको मैंने दी है, इसके अलावा आपका कोई और क्वेश्चन है, सुझाव हो तो आप वो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। वीडियो कैसे लेकर के आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना दोस्तों। Thank you so much for watching my videos.